नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS NETWORK TODAY, मैं जावेद अंसारी। संजय गांधी अस्पताल में आज दोपहर 1 बजे एक वीडियो वायरल होता है। उस वीडियो वायरल होने के बाद रीवा शहर के फिजाओं में एक खबर फैलती है कि 12 से 13 लोगों की मौत हो गई है। हालांकि ऐसा कुछ होता नहीं है, ये अफवाह थी, महज केवल अफवाह थी, एक भी मौतें नहीं हुई थी। संजय गांधी अस्पताल के तीसरी मंजिल की आईसीयू यूनिट में जहां पर 22 मरीज एडमिट थे, कुछ वक्त के लिए लाइट जाती है। लाइट जाने के बाद वहां भर्ती मरीजों के बीच में अफरा तफरी का माहौल होता। उसी दौरान कोई एक शख्स वीडियो बनाता। आइए मैं सबसे पहले आपको इस वीडियो को दिखाता हूं किस तरीके से वीडियो बनाया गया था और वहां पर किस तरीके से अफरा तफरी का माहौल था।
यहाँ देखिए कैसे किल्लत मच रही है यहाँ पे ऑक्सीजन की कैसे किल्लत मच रही है, कैसे अफरी तफरी का माहौल चल रहा है यहाँ पे। यहाँ पे ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, लाइट गोल हो गई है यहाँ पे। ये लापरवाही चल रही है संजय गांधी की, संजय गांधी की लापरवाही चल रही है। ये देखिए सब मर रहे हैं, मर रहे हैं सब यहाँ पे बगैर ऑक्सीजन के। लाइट गोल हो गई है यहाँ पे। ये देखिए, ये देखिए सब मर रहे हैं, मर रहे हैं सब यहाँ पे। यहाँ पे सब मर रहे हैं।
सिलेंडर चालू कराई भैया, सिलेंडर चालू कराई, सिलेंडर चालू कराई,
सिलेंडर नहीं है, सिलेंडर चालू नहीं हो रहा है। ये देखिए सब मर रहे हैं, सब अपनी आखिरी सांस ले रहे हैं यहाँ पे। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे सब मर रहे हैं। ये देखिए इनको ऑक्सीजन नहीं मिल रहा, अंकल को चिल्ला रहे हैं यहाँ पे, ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है इनको।
सिलेंडर चालू कर दी।
इतनी बुरी हालत है यहाँ की। ये देखिए यहाँ पे देखिए, ये इतनी बुरी हालत है यहाँ पे, यहाँ पे इतनी बुरी हालत है। ये देखिए अंकल को यहाँ पे इतनी बुरी हालत है, लाइट गोल हो गई है, किसी को ऑक्सीजन नहीं मिल रही है यहाँ पे संजय गांधी में। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये हमारी मामी है।
वीडियो वायरल होने के बाद, अभी आप देख रहे थे वायरल वीडियो, वीडियो वायरल होने के बाद प्रशासनिक गलियारे में खलबली मच जाती है। तत्काल रीवा कलेक्टर टी इलैया राजा संजय गांधी अस्पताल पहुंच जाते हैं। तहकीकात होती है, छानबीन होती है। उसके बाद मैं आपको वो भी सुनाऊंगा कलेक्टर रीवा ने क्या कहा, लेकिन उसके पहले वीडियो वायरल करने वाले ने जिसने ये वीडियो बनाया था, आइए हम सबसे पहले उससे मिलवाते हैं आपको और सुनाते हैं उसने वीडियो बनाया था, उस वीडियो में उस समय उसने क्या कुछ देखा था, उसी की जबानी हम सुनते हैं।
टाइम के लिए पहले लाइट गोल हुई, फिर उसके बाद आई, फिर वापस 1 से 2 टाइम्स फिर अगेन वही चीज़ें हुई, फिर उसके बाद कुछ टाइम बाद फिर लगभग लगभग 8 to 10 minutes के लिए लाइट चले गई, जिसमें फिर जितने भी वेंटिलेटर वार्ड थे जो ऑक्सीजन पे थे, किसी को भी ऑक्सीजन नहीं मिल रही थी, किसी को वेंटिलेटर प्रॉपर नहीं मिल रहा था, जिसकी वजह से सब इस कदर परेशान थे कि अपना किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या करना है हमको। कोई ऐसा लग रहा था कि किसी कंडीशन ठीक हो रही तो उसकी कंडीशन इतनी बिगड़ती हुई दिख रही थी कि उसको ऐसा लग रहा था कि अब वो गया। बट इस जगह पर इतनी लापरवाही दिखी कि हॉस्पिटल प्रशासन की तरफ से या क्या बोले पता नहीं, लेकिन उस जगह पर कुछ ऐसा हुआ कि अब लग रहा था लोगों के बीच में कि अब उनके साथ वाले जो उनके पेरेंट्स, जो उनका जितने भी अपना लोग हैं, जो भी अटेंडर्स हैं, जो भी सभी के सभी इतने परेशान हो गए थे, डॉक्टर्स को समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। उसके बाद वार्ड बॉय और हम और बहुत सारे जो लोग हैं उन्होंने जा जाके सिलेंडर को अरेंज किया और तत्काल में जो वेंटिलेटर्स थे उन जगह पर अपना सिलेंडर्स को यूज़ करके सारे पेशेंट को अपना सिलेंडर लगा के बचाया गया।
लगभग क्या आपने जो वायरल किया था वो क्या उसमें कितनी सच्चाई है उस वायरल में?
वो 100% सच्चाई है सर, उसमें
जो लिखा हुआ है उसके साथ 13 लोगों को
नहीं कि 13 लोगों की मौत की
नहीं, मौतें कोई नहीं हुई, कोई मौतें नहीं हुई है, लेकिन कंडीशन ये हो गई थी कि अपना कुछ भी हो सकता था और कुछ टाइम अगर लाइट नहीं आती तो कुछ भी हो सकता था।
मर जाते।
अंदर 22 पेशेंट थे,
कितनी देर तक लाइट गोल थी?
लगभग लगभग 8 to 10 minutes.
आपने वायरल वीडियो देखा, वीडियो बनाने वाले का भी उसकी जबानी, उस समय का चश्मदीद हाल भी सुना। अब पूरे घटने को लेकर जब रीवा कलेक्टर टी इलैया राजा से बातचीत की गई तो उन्होंने क्या कहा वह भी आप सुनिए।
नहीं, एक वीडियो है ना वायरल हुआ है। मतलब ये एक्चुअली अफवाहें हैं, उसमें हम लोग ने स्वयं चेक किए हैं। जैसे ये बताया जा रहा है कि मतलब ऑक्सीजन की लाइन इलेक्ट्रिसिटी के साथ है ना कनेक्टेड नहीं होती है, ऑक्सीजन लाइन अलग से चलती है। सो ऑक्सीजन की है ना अवेलेबिलिटी में कोई भी कमी नहीं रही है। कितने भी वेंटिलेटर्स हैं, सभी वेंटिलेटर्स में यूपीएस का बैकअप होता है। सभी वेंटिलेटर्स है ना फंक्शनल थी, ऑक्सीजन लाइन फंक्शनल थी। हमारी लाइट और फैन 10-15 मिनट्स के लिए है ना हमारी ना एमसीबी का केबल है ना जलने से बंद हुई थी, उसको तत्काल है ना सुधारा गया है, इमीडिएटली लाइट है ना चालू हो गई है। अदरवाइज है ना कोई भी पेशेंट को है ना कोई परेशानी नहीं हुई है। सो इमीडिएटली सभी डॉक्टर्स है ना पहुंच गए थे। हमारी इवन इलेक्ट्रिसिटी का भी सेपरेट टीम लगी हुई है, 24/7 8 hours 8 hours 8 hours में हमारा टीम है ना पूरी तरीके से ना प्रॉपरली ना काम कर रही है।
सर अफवाह फैलाने वाले पर क्या कार्रवाई होगी?
मैं बिल्कुल अभी डीन को निर्देशित किया है कि तत्काल इसको चेक करें किसने ना ये वीडियो बनाया और उसमें लगातार है ना बातें हो रही है।
उनके लेकर उसको आइडेंटिफाई करके उनके ऊपर हम लोग दंडात्मक कार्रवाई करेंगे। ऐसे कोई भी अफवाह फैलाया जाएगा उनके खिलाफ FIR दर्ज करेंगे।
सर 13 से 14 लोगों की मौत की खबर की भी अफवाह फैलाई जा रही है, क्या?
वही मैं बोल रहा हूँ है ना, जब अफवाह है तो मतलब कोई भी अफवाह फैलेगा, कोई गलत जानकारी लोगों को देगा, सभी लोगों की जिम्मेदारी के साथ है ना हर चीज़ों को है ना लोगों के समक्ष में ना प्रस्तुत करना चाहिए, उसको प्रॉपरली पुष्टि कर देना चाहिए। हमारे यहाँ हेल्प डेस्क बनी हुई है, डीन है, सुपरिटेंडेंट है और हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, उनके सामने अलग से प्रॉपरली है ना जानकारी पूछने के बाद और अब जानकारी पुष्टि होने के बाद है ना कोई भी जानकारी दिया जा सकता है। कोई भी व्यक्ति इस प्रकार का है ना अफवाह ना फैलाए और लोगों से भी मेरा अपील है कि इस प्रकार का अफवाह में ध्यान ना दे।
सर लाइट बैकअप के लिए किस तरह की व्यवस्था रहेगी संजय गांधी अस्पताल में?
सो हमारे पास ऑलरेडी लाइट्स के साथ है ना DG है, जनरेटर है ना व्यवस्था पहले से है और उसके अलावा है ना UPS की ना व्यवस्था भी है। हम लोग एडिशनल UPS है मतलब वो भी है ना बुलाया जा रहा है। सो लाइट्स के लिए लाइट के ऊपर है ना मतलब कोई प्रॉब्लम है ना नहीं रहेगी।
एक वायरल वीडियो ने आज रीवा शहर में खलबली मचा दी। हालांकि ऐसा कुछ हुआ नहीं, चंद लम्हों के लिए लाइट गई थी। उस लाइट जाने के दौरान अस्पताल के आईसीयू में अफरा तफरी का माहौल था। इसके अलावा और कोई भी बड़ी वारदात नहीं हुई।
अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं और देखते रहिए NEWS NETWORK TODAY.